अब देखना क्या होगा। ठीक है, क्या आया? रिजेक्टेड, रेड में आया एकदम बिल्कुल। Hello everyone, welcome back to another episode of hello Git series. आज हम देखेंगे git fetch और गिट पुल क्या होते हैं, उन्हें कैसे यूज़ करते हैं और उनमें डिफरेंस क्या क्या होते हैं। ठीक है, चलिए let's start. तो यार git fetch और गिट पुल जाने से पहले ना आपको रिमोट ब्रांचेस और लोकल ब्रांचेस क्या होते हैं उनके बारे में थोड़ा जान लेना चाहिए। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल आप एक प्रोजेक्ट देख रहे हैं गिटहब पे, ठीक है, आपको प्रोजेक्ट अच्छा लगा, ठीक है, मैं एक बार ये कमिट हिस्ट्री बना देता हूँ, थोड़ा उस पर बेटर रहेगा। ये सी वन, सी टू और सी थ्री। आप एक प्रोजेक्ट देख रहे हैं गिटहब पे, ठीक है, आपको वो अच्छा लगा, ये उसकी कमिट हिस्ट्री है। ठीक है, तो जो मेन ब्रांच है उसकी वो किसको पॉइंट करेगी, हमारे लेटेस्ट कमिट को। तो यार ब्रांचेस जो होती है ना उनका काम क्या होता है, लेटेस्ट कमिट कमिट को पॉइंट करना। ठीक है, फॉर एग्जांपल ये आपकी ब्रांच है, हमने पहले भी जब विजुअलाइजेशन टूल यूज़ किया था लास्ट टू videos में, तो क्या हमने देखा था कि ये सी वन है, मेन ब्रांच यहाँ पर पॉइंट कर रही है। हमने कुछ कमिट किया तो क्या हुआ, हमने कुछ कमिट किया तो मेन ब्रांच कहाँ जाके शिफ्ट हो गई, यहाँ पर आ गई थी। ठीक है, ऐसा देखा था ना हमने। फिर हमने फिर कमिट किया तो मेन ब्रांच कहाँ पर आ गई थी, यहाँ पर आ गई थी, यहाँ से हटके। ठीक है, तो ब्रांच का काम ये होता है, हमारे लेटेस्ट कोड है ना, जो हमारा जो लेटेस्ट कमिट है उसको पॉइंट करते रहना। ठीक है, तो आते अपनी वापस कहानी पे। तो ये मेरी गिट की वो नॉट मेरी, एक गिट की रिपोजिटरी है, एक प्रोजेक्ट है जो मुझे अच्छा लगा। तो मुझे अच्छा लगा तो मैं क्या कर लूँगा यार, क्लोन कर लूँगा। यस, क्लोन कर लेंगे हम इस रिपोजिटरी को। अब क्लोन करके क्या होगा, जब हम क्लोन करते हैं आपको बताता हूँ कि प्रोसेस कैसा रहता है। सी टू, सी थ्री, ठीक है, जब हम क्लोन करते हैं ना तो क्या होता है, पहले पहले ना एक ओरिजिन सेट होता है। ठीक है, ओरिजिन में क्या होता है, यूआरएल होता है, पहले ही बता चुका हूँ किसका, इस रिपोजिटरी का यूआरएल होगा। ठीक है, और हमने कौन सी ब्रांच इसकी वो करी है, क्लोन करी है, तो ये हमने मेन ब्रांच क्लोन करी है, तो इसलिए ओरिजिन स्लैश मेन बन के आ रहा था यहाँ पर। ठीक है, तो ये जो ब्रांच होती है ना, इसको हम कहते हैं रिमोट ब्रांच। और हमें एक और ब्रांच मिलती है जिसका बाय डिफ़ॉल्ट नेम क्या होता है, मेन। तो और यार ये हमारी कौन सी होती है, ये हमारी होती है लोकल ब्रांच। ऑलराइट, तो अब रिमोट ब्रांच और लोकल ब्रांच का काम क्या है? जो रिमोट ब्रांच है ना, उसका बस इतना सा काम है, जो हमारी रिमोट रिपॉजिटरी यानी कि ये वाली गिटहब वाली हमारी रिमोट रिपॉजिटरी की जो ब्रांच है ना, उसकी ब्रांच का नाम मेन ही है। बाय डिफॉल्ट सारी ब्रांचेस का नाम मेन होता है unless and until you change it, ठीक है। तो रिमोट रिपॉजिटरी की जो ब्रांच है ना मेन, उसको एमुलेट करना, एमुलेट मतलब क्या, इमिटेट करना, कॉपी करना, ठीक है। तो इनिशियली तो शुरू शुरू में ये सी थ्री को ही पॉइंट कर रही है, क्योंकि इसको मालूम है कि जब इसने क्लोन किया इसको पता लग गया कि हाँ ये सी थ्री को पॉइंट कर रही है तो मैं भी सी थ्री को ही पॉइंट करूँगी, ठीक है। और जो लोकल ब्रांच होती है वो हमारे लेटेस्ट कमिट को पॉइंट करता है। ब्रांच का इन जनरल रिमोट हो या लोकल हो, यही काम है कि लेटेस्ट कमिट को पॉइंट करना। तो अभी तक लेटेस्ट कमिट कौन सा है, सी थ्री है, तो हमारी जो मेन ब्रांच है उसको ही पॉइंट कर रही है, ठीक है। अब क्या हुआ, अब मैंने ना कुछ चेंजेस करे, मैंने कुछ चेंजेस करे अपनी फाइल के, अपने प्रोजेक्ट के अंदर, और उनको कर दिए कमिट, ठीक है। तो क्या होगा, मेरी मेन ब्रांच उठ के कहाँ से कहाँ पर, यहाँ पर आ जाएगी। तो मेरी लोकल ब्रांच क्या कर रही है, जो मेरी लोकल रिपॉजिटरी, मेरी वर्किंग डायरेक्टरी है, जो मेरा प्रोजेक्ट है, उसके अंदर लेटेस्ट कमिट को पॉइंट कर रही है, ठीक है। फिर मैंने यार कुछ कमिट किया, फिर ये क्या होएगा, मेन ब्रांच उठ के कहाँ पर, सी फाइव की तरफ आ जाएगी, सी फाइव को पॉइंट करने लग जाएगी। ऑलराइट, अब आप देखोगे मेरी रिमोट ब्रांच अभी भी सी थ्री पे है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल कि कुछ टाइम बाद क्या हुआ कि कोई डेवलपर आया, वो क्या कर रहा है यार, उसने कुछ चेंजेस करे, उसने क्या करे, कुछ चेंजेस करे कहाँ पर, रिमोट ब्रांच के अंदर, ओ सॉरी रिमोट रिपॉजिटरी के अंदर, ठीक है। उसने कुछ कमिट कर दिया, एक मिनट जस्ट अ सेकेंड यार, उसने कुछ कमिट कर दिया, वो कमिट मान लो उसका नाम है सी सिक्स, ठीक है। तो क्या होगा, है तो मेन ब्रांच ही ना, ब्रांच का काम क्या है कि लेटेस्ट कमिट को पॉइंट करना। तो हमारी जो गिट की रिपॉजिटरी है उसके अंदर जो मेन ब्रांच है वो अब सी सिक्स को पॉइंट कर रही है, ठीक है। और हमारी जो रिमोट ब्रांच है जिसका क्या काम था, उसका ये काम था कि हमारी रिमोट रिपॉजिटरी की जो ब्रांच है वो जहाँ पर पॉइंट कर रही है उसको ही पॉइंट करते रहना। अब इसको तो सिर्फ इतना ही मालूम है ना कि जब ये क्लोन हुई थी इतना मालूम है कि सी थ्री तक लेटेस्ट कोड था, वो भी उसको सी थ्री को पॉइंट कर रही थी, तो मैं भी सी थ्री को पॉइंट कर रही हूँ, सही है। क्योंकि यार हमारी रिमोट ब्रांच और रिमोट रिपॉजिटरी है वो ट्वेंटी फोर सेवन सिंक में नहीं रहते, ठीक है, नहीं रहते।
तो अब इसको नहीं मालूम है तो ये सी थ्री भी अपना मस्त पॉइंट कर रही है और हम अपना चेंजेस कर रहे हैं और लोकल जो ब्रांच है वो आगे अपनी अपडेट होती जा रही है। एक पॉइंट यार ऐसा आएगा, आप बोलोगे ठीक है हो गया काम, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे ये जो मेरे चेंजेस है ना इसको क्या करना है, पुश करना है, गिटहब पे पुश करना है मुझे इन चेंजेस को। तो हम बोलेंगे ठीक है, तो हम करते हैं। तो हम अपना वही गिट ऐड करेंगे, कमिट कर, कमिट तो हमने कर ही दिया, अब बस हमें क्या करना है, गिट पुश करना है। लेकिन, लेकिन जब हम गिट पुश करेंगे ना, एक ना एरर आएगा और बोलेगा नहीं यार हम ना आपका ना पुश ही नहीं कर सकते कोड। तो उसमें फिर नीचे लिखा भी आएगा क्यों नहीं कर सकते, तो उसमें ये बोलेगा कि आपकी जो रिमोट ब्रांच है ना उसका इतना सही तो काम था कि लेटेस्ट कमिट को पॉइंट करते रहना, लेकिन वो पॉइंट कर रही है यार सी थ्री को, और हमने वहाँ जाके देखा वहाँ पर सी सिक्स नाम का कोई कमिट बना हुआ है और आपकी जो और वहाँ की जो मेन ब्रांच है वो उसको पॉइंट कर रही है, तो ये दोनों डिफरेंस हो गए, तो हम इसलिए ना कमिट नहीं कर सकते। तो आप एक काम करो, आप पहले रिमोट रिपॉजिटरी से लेटेस्ट कोड लेके आ जाओ, ठीक है। उससे क्या होगा, आपकी रिमोट ब्रांच लेटेस्ट कोड को पॉइंट करती रहेगी और आपकी फिर हम लोकल ब्रांच उसके साथ पुश कर देंगे, उसमें डाल देंगे। हमने कहा ठीक है, तो ये अब कैसे करें, तो यहाँ पर हमारे रेस्क्यू पे क्या आता है यार, हमारा स्टार कमांड हमारा आता है git fetch, ठीक है। तो हम git fetch को यूज़ करते हैं। अब आइए इसको एक ग्राफिकल फॉर्म में देखते हैं कि ये काम कैसे कर रहा है और क्या होगा, ठीक है। चलिए, तो मैंने आपके लिए एक स्टोरी से प्रिपेयर करी रखी थी। तो ये हमारे तीन कमिट्स हैं, ठीक है। ये कहाँ पर हमारी गिटहब की रिपॉजिटरी है उसकी बात हो रही है, रिमोट रिपॉजिटरी, कुछ भी बोल लो यार, रिमोट रिपॉजिटरी, ठीक है। ये हमारी जो जैसे यहाँ पर मास्टर लिखा हुआ है ना, अब ना मास्टर टर्मिनोलॉजी यूज़ नहीं करते, मास्टर टर्मिनोलॉजी अब डेप्रिकेट हो गई है। अब जहाँ जैसे बाय डिफ़ॉल्ट मास्टर ब्रांच बनती थी ना, अब मेन ब्रांच बनती है यार, ठीक है। आप अगर अपने गिट के लेटेस्ट वर्जन पे हो ना, तो अब जब भी आप गिट इनिट करोगे ना, तो आपकी जो ब्रांच बनेगी ना बाय डिफ़ॉल्ट वो मेन बनेगी। अगर आप गिटहब पे जाओगे, गिटहब पे भी कोई नई रिपॉजिटरी बनाओगे तब भी उसके अंदर मेन बनेगी बाय डिफ़ॉल्ट, ठीक है। चलिए तो आते हैं वापस अपने टॉपिक पे। तो ये हमारी तीन कमिट्स हैं और हमारी जो ब्रांच है, मास्टर ब्रांच बोल लेते हैं, चलो नहीं हम मेन ही बोलेंगे। तो हमारी जो मेन ब्रांच है वो किसको पॉइंट कर रही है, लेटेस्ट कमिट को। सही है सब कुछ। अब हमें प्रोजेक्ट अच्छा लगा तो हमने क्या किया, गिट क्लोन यूज़ किया। गिट क्लोन यूज़ किया तो क्या हुआ, एक ओरिजिन बना, ठीक है, मेन ब्रांच का, ठीक है, और वो किसको पॉइंट करेगा, हमारे लेटेस्ट कमिट को। तो यार वो इसको पॉइंट कर रहा है, एकदम सही काम कर रहा है अपना हमारा रिमोट ब्रांच। और फिर एक लोकल ब्रांच ही बनेगी, उसका भी काम है लेटेस्ट कमिट को पॉइंट करना, उसके पास लेटेस्ट कमिट यही है F four two six five, तो वो उसको पॉइंट कर रहे हैं। ठीक है, इतना सही है, सही चल रहा है सब कुछ। ठीक है, अब क्या होता है, एक बंदा आता है, ये ध्यान रखना कि F four two six five पे था, एक बंदा आया, उसने कुछ चेंजेस करे और उन चेंजेस को क्या करते कमिट कर दिया। तो पहले यहाँ पर, फिर यहाँ पर, अब अल्टीमेटली यहाँ पर पहुँच गए। तो हमारी ब्रांच का यही काम है, चाहे वो रिमोट रिपॉजिटरी में हो या लोकल हमारे पास हो। अब लोकल रिपॉजिटरी में हो तो ब्रांच का इतना ही काम है कि लेटेस्ट कमिट को पॉइंट करते रहना। ठीक है, तो अब क्या हुआ, इसने जो हमारी मास्टर, मास्टर ब्रांच है, यानी कि क्या मेन ब्रांच है, वो किसको पॉइंट कर रही है, one nine zero A three, ये हमारा लेटेस्ट कमिट है, इसको पॉइंट कर रही है। ठीक है, अभी अपना अलग चल रहा है गिटहब पे। अब क्या हुआ, अब ये है मेरा कंप्यूटर, ये है हमारा कंप्यूटर, हम लोग क्या अपना चेंजेस कर रहे हैं कोड के अंदर, हमें परवाह नहीं कि क्या चल रहा है। ये देखिए, ये कमिट आईडीज़ अलग है ना, ऊपर से देख सकते हैं आप, नोटिस दिस. सो हम अपना अलग चल रहे हैं और हमने अपने कुछ चेंजेस वेंजेस कर दिए, उन्हें कमिट कर दिया। तो हमारी भी जो लोकल ब्रांच है मास्टर, वो भी हमारे लेटेस्ट कमिट को पॉइंट कर रही है। लेकिन जो हमारी रिमोट ब्रांच है वो यार अभी भी ना F four two six five को, अ, वो कर रही है पॉइंट, अभी भी उस पर पॉइंटर पड़ा हुआ है। क्यों? उसको तो मालूम ही नहीं है ना कि गिटहब पे क्या चल रहा है। गिटहब पे कोई दो कमिट करके चला गया और हमारी मास्टर ब्रांच आगे बढ़ गई है और मैं पीछे रह गई हूँ, तो आगे पीछे का डिफरेंस हो गया, उसको भी ये मालूम नहीं है, हमें भाई भाई हमें नहीं मालूम। तो हम क्या चाह रहे हैं, हम जाते हैं गिट पुश करने और हम क्या इनकाउंटर करते हैं, एक एरर। तो उस एरर से बचने के लिए हम क्या करते हैं, हम यूज़ करते हैं एक कमांड जिसका नाम है git fetch. ये देखिए git fetch, और ओरिजिन लिखना है। ओरिजिन मतलब कहाँ से हम फेच करें, मतलब आप बताओ ना, कोई यूआरएल दो ना जहाँ से हम कोड अपडेटेड कोड लेके आए। तो ओरिजिन, ओरिजिन बाय डिफॉल्ट बनता है, और ओरिजिन के अंदर क्या होता है, यूआरएल होता है, मैंने पहले भी बताया था यार, ठीक है, उसी रिमोट रिपोजिटरी का। ठीक है, तो हम बोले जाओ फेच करके लाओ उस यूआरएल से सारा अपडेटेड <clears throat> कोड। तो जब हमने ये किया ना, तो आप देखिए क्या हुआ, हमारा जो ओरिजिन स्लैश मास्टर यानी हमारी कौन रिमोट ब्रांच, आप देखो किसको पॉइंट कर रहा है, one nine zero A three, यानी लेटेस्ट कमिट को पॉइंट कर रहा है, और हमें यही चाहिए था। और जो हमारी लोकल ब्रांच है, लोकल ब्रांच किसको पॉइंट कर रही है, हमने जो चेंजेस करे थे उसकी लोकल, उसके लेटेस्ट कमिट को, तो यही चाहिए था। तो ये ऐसे इशू रिजॉल्व हो गया। मास्टर अब इस पे है और लोकल ब्रांच इस पे है eight nine C three F पे, और जो रिमोट ब्रांच है वो one nine zero A three पे है।
तो अब हमारा देखो रिमोट ब्रांच और ये वाला दोनों एक ही चीज़ को पॉइंट कर रहे हैं और हमारा जो कोड है वो पुश भी हो गया है, ठीक है। हमारा कोड अब क्या हो गया, पुश भी हो जाएगा। तो ये ऐसे काम करते हैं, ठीक है। अब हम इसको एक बार कोड के थ्रू देख लेते हैं और फिर उसी में देखेंगे कि हम git fetch यूज़ करने के बाद हमको क्या करना पड़ता है जिससे हमें गिट पुल की ज़रूरत पड़ गई, ठीक है। ऑलराइट, सो एक बार क्लियर कर देते हैं। तो ये देखिए, ये मेरी रिपोजिटरी है न्यू प्रोजेक्ट करके, उसके अंदर एक सब डायरेक्टरी है, ठीक है, और एक डॉट गिट इग्नोर, एक ए बी सी और एक डी एफ फाइल। यही मेरी सेम उस पर है गिटहब पे, ठीक है। मतलब दोनों की अब इस समय मैं क्या दिखाना चाह रहा हूँ, सब में सेम फाइल्स है तो कुछ नया कमिट है नहीं। हम ये कैसे देख सकते हैं, हम ये गिट स्टेटस से देख सकते हैं कि हमारे पास कुछ कमिट करने को है नहीं और अप टू डेट है किसके साथ, विद ओरिजिन मेन, ठीक है। ऑलराइट, सो अब हमें क्या करना है, अब हमें यार इतना सा काम करना है कि ये जो हमारी फाइल्स हैं इनमें सेम है, तो हम क्या करते हैं, अपनी जो रिपोजिटरी है ना, हमें ऐसा कुछ करना है ना कि कोई पुश करके चला गया चेंजेस, तो हम यहीं से ना कुछ फाइल ऐड कर देते हैं, ठीक है। इसका नाम रख लेते हैं fetch dot T X T, ठीक है। कुछ ऐड कर देते हैं, I am here to teach you all about git fetch. Alright, तो हम क्या करेंगे, इन चेंजेस को कर देंगे कमिट। सही है सब कुछ, हमने चेंजेस को कमिट कर दिए, fetch dot T X T बन गई है यहाँ पर रिमोट रिपॉजिटरी में, और रिमोट रिपॉजिटरी में फिर हमारी मेन ब्रांच क्या इस वाले कमिट को पॉइंट कर रही होगी, ये देखो E A F D six को, ठीक है। और हमारे पास ये कमिट आप देखो होगा भी नहीं, क्यों? क्योंकि हमारे पास गिट क्या कहते हैं लॉग, हमारे पास fetch dot T X T नाम की फाइल है ही नहीं ना। गिट लॉग करके देख लेते हैं यार, हमारा तो लेटेस्ट कमिट देखो कहाँ पर है अभी। हमारा जो हेड, हमारा जो मेन है, मेन हमारी ब्रांच, ये कौन सी हमारी लोकल ब्रांच है, ओरिजिन स्लैश मेन कौन सी है हमारी रिमोट ब्रांच है। दोनों एक ही जगह को पॉइंट कर रही हैं और दोनों अभी इस वाले कमिट पर हैं, ठीक है। अगर मैं आपको दिखाऊंगा अपने कमिट्स तो देखो ये two A one nine five E D, ठीक है, और ये भी two A one nine five E D, तो एक एक्स्ट्रा कमिट है E A F D E six, ये हमारे पास नहीं है। तो हमारी रिमोट ब्रांच और हमारी लोकल ब्रांच एक कमिट को पॉइंट कर रही है, लेकिन हमारी गिटहब के जो रिपॉजिटरी है, हमारी लोकल रिमोट रिपॉजिटरी है, वो आगे किसी और ब्रांच, आगे किसी और कमिट पे पॉइंट कर रही है। तो आगे पीछे का डिफरेंस हो गया, हम पीछे हो गए, हमारी रिमोट रिपॉजिटरी आगे चली गई, ठीक है। ये मैंने आपको प्रूफ दिखा दिया, देखो अब हम कुछ समझ लिए, कुछ चेंजेस कर लेते हैं यार, ठीक है। मेड सम मोर चेंजेस, हम्म, दो मिनट, ठीक है। अब क्या करेंगे हम, इसको गिट ऐड करेंगे और क्या करेंगे यार, गिट कमिट करेंगे, changed A B C dot T X T, ठीक है। ओहो दो मिनट, <laughs> जस्ट अ माइनर ब्लंडर, हमने कमिट कर दिया। अब वही यूजुअल है, हमें थोड़े ना मालूम है कि कोई पुश करके चला गया, वो तो मैंने आपको दिखाने के लिए खुद से किया, लेकिन हमें नहीं मालूम वो किसी और ने करे हैं चेंजेस। तो हम क्या करेंगे, गिट पुश करेंगे, तो अब देखना क्या होगा, एकदम बिल्कुल। और कह रहे हैं फेच फर्स्ट, पहला फेच करो, error failed to push some references to this URL, ठीक है। क्यों? Updates were rejected because the remote contains work that you do not have locally. अब इस लाइन का क्या मतलब है? इस लाइन का मतलब है कि इसलिए रिजेक्ट कर दिया आपके अपडेट क्योंकि आपकी जो रिमोट रिपोजिटरी पे कुछ ऐसा काम हुआ हुआ है जो वो फाइल्स या वो चेंजेस आपके लोकल फाइल में नहीं है, ठीक है। ऐसा क्यों होता है? This is usually caused by another repository pushing to the same reference. अब इसका मतलब, इसका मतलब ये है कि ये इस, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि किसी और की रिपोजिटरी उस, अ, उस आपकी रिमोट रिपोजिटरी पे पुश कर रही है और आपको मालूम नहीं है। तो ये कह रहा है you may want to first integrate the remote changes, आपको पहले वो चेंजेस इंटीग्रेट करने चाहिए पुश करने से पहले, ठीक है। तो आप बोलोगे ठीक है, अब देखो गिट कितना अच्छा है, सब बता रहा है। तो आप क्या करोगे, फेच कर लेते हैं, ठीक है, फेच कर लेते हैं। Git fetch कहाँ से यार, ओरिजिन से। हमने एंटर कर दिया। अब ये क्या बोल रहा है, ठीक है, अब सब कुछ सही हो गया, मेन और ओरिजिन मेन सब एक पे आ गए और हमारे पास लेटेस्ट कमिट भी है। हम कर सकते हैं गिट लॉग देख सकते हैं। अब हमारी आप देखिए, अब हम स्टेट, अब हमारी जो वो है फाइल वो हमने पुल कर ली है, ठीक है, हमने पुल कर ली थी। तो यार अब एक और, अब पुल करने के बाद भी देखो हमारे लेफ्ट साइड में ना fetch dot T X T नहीं दिख रहा है हमको, ठीक है। तो उसका क्या रीज़न है यार, उसका ये रीज़न है अभी हमने पुल कर लिया है। जब हम पुल करते हैं ना तो हमारी जो लोकल जो चेंजेस है ना वो हमारे लोकल रिपोजिटरी में आते हैं। लोकल रिपोजिटरी में आने का मतलब जो डॉट गिट फाइल बनती है ना उसके अंदर आ गए हैं, लेकिन हमें वो विजिबल नहीं है क्योंकि अभी वो हमारी वर्किंग डायरेक्टरी में नहीं आए, ठीक है। तो वर्किंग डायरेक्टरी में लाने के लिए क्या करना पड़ता है हमें, गिट मर्ज, ठीक है। अब गिट मर्ज किया तो एक विंडो खुलती है जिसमें आपको अपना, अ, कमिट, आपको क्या कहते हैं, कुछ, अ, मैसेज डालना हो तो वो, वो डालो, नहीं डालना तो एस्केप दबाओ यार, कोलोन दबाओ और क्विट दबा दो, ठीक है। अब बाहर आ गए।
अब देखिए क्या हुआ, वन फाइल चेंज और fetch dot T X T लिखा गया, और देखो लेफ्ट साइड में भी fetch dot T X T file बन चुकी है हमारी। ठीक है, कूल। अब, अब हमें क्या करना है, अब हमें स्टेटस देख लेते हैं एक बार, हमारी फाइल के स्टेटस क्या है। On branch main, your branch is ahead of origin main by two commits. ठीक है, तो हमें क्या करना चाहिए, हम पुश कर देंगे। ठीक है, अब हमने पुश कर दिया तो क्या हुआ, अब हमारे जो भी चेंजेस थे चले गए आगे और कंप्लीट हो गए। अब हम ये यहाँ पर देख सकते हैं, हमारी लर्निंग गिट वाले इस पे आते हैं। ठीक है यार, हमने रिफ्रेश किया, right, made some more changes भी आ गए यहाँ पर, और हमारे पास यहाँ पर fetch dot T X T भी आ गया। ठीक है, चलिए यार आज की वीडियो में बस इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टाटा।